हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं काजू बर्फ़ी बिना चाशनी वाली। एकदम सिंपल तरीका है, आपको बहुत पसंद आएगी और इसे बनाने के लिए हमें ज़्यादा मेजरमेंट की भी नहीं ध्यान रखनी है, आप अपने हिसाब से इसे बना सकते हैं।
Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर मैंने एक कप टूटा हुआ काजू लिया है, आप कोई सा भी काजू ले सकते हैं जो आपके पास है, लेकिन सबसे अच्छा होता है बर्फ़ी बनाने के लिए कि जो टूटा हुआ जो होता है ना, ब्रोकन काजू होते हैं वो अच्छे होते हैं, वो लीजिए तो सबसे अच्छा होता है। तो मैंने यहाँ पर एक कप लिया है, आप कोई भी कटोरी से मेजरमेंट कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे गरम दूध। तो दूध एकदम गर्म होना चाहिए, बॉईल किया हुआ भी चलेगा। और दूध इतना डालना है कि सारा काजू इसके अंदर डूब जाए। तो देख सकते हैं कि मैंने इसमें से काजू और दूध को अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। अब इसे हम रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए फूलने के लिए। आप इसे 20 मिनट भी रख सकते हैं, अच्छी तरीके से फूल जाए। तो देखिए मैं आपको 20 मिनट बाद दिखा रही हूँ, ये काजू अच्छी तरीके से फूल गया है, आप देख सकते हैं। टूटा हुआ काजू लेने से क्या होता है, उसे पीसना आसान हो जाता है, तो इसीलिए आपके पास जो काजू है उससे भी ले सकते हैं, अगर टूटा हुआ है तो सबसे अच्छा है। तो इसे एक मिक्सी जार में डालेंगे और इसे पीस के पेस्ट बनाएंगे। और हमें दूध की ज़रूरत नहीं है, ना ही पानी डालेंगे ना दूध डालेंगे, इसको ऐसे पीस के पेस्ट बनाएंगे, एक स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने काजू को पीस लिया है और ये ना ज़्यादा गाढ़ा है ना पतला है। अब इसे हम एक पैन में डालेंगे। तो जिस पैन में आपको बनाना है उस पैन में इसे डालिए और पैन में और कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, ना ही घी डालना है ना ही तेल डालना है, बस जो काजू का पेस्ट है वो हम डाल देते हैं। और ये मिक्सी जार में बहुत लगा हुआ है तो इसे भी अच्छी तरीके से साफ़ कर ले, निकाल ले। आप इसे निकालने के लिए पानी या दूध का यूज़ ना करें, आप ऐसे ही निकालें इसे अच्छी तरीके से, चम्मच या स्पैचुला से इसे निकाल लें। और फिर हम कर देते हैं फ्लेम ऑन और इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पकाना है। ज़्यादा फ्लेम को तेज़ ना करें, शुरू में आप फ्लेम को लो ही रखें और धीरे धीरे आंच पे इसे पकाएं। और ये जब पकना स्टार्ट होगा तो थोड़ा सा गाढ़ा होने लगेगा, पैन में चिपकेगा भी, तो आप उस बात का ध्यान रखते हुए इसे लगातार चलाते हुए ही पकाएं, छोड़े नहीं। और ये पकते पकते जैसे हम आटा लगा के तैयार करते हैं ना, उस तरीके का एक डो बनने लगेगा, तब हमें पता चलेगा कि हमारी बर्फ़ी रेडी हुई है या नहीं। तो आप लगातार चलाते हुए इसे पकाएं और हमें कुछ नहीं डालना, बस इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। और चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच चीनी लिया है, आप चाहे तो इसे ज़्यादा ले सकते हैं या फिर इसे कम ले सकते हैं। तो इसे भी डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और जो मैंने यहाँ पे साबुत चीनी डाले, दाने, चीनी के दाने डाले हैं, आप चाहे तो यहाँ पे पिसी हुई चीनी भी ले सकते हैं।
और इसे डालने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और देखिए जो पैन में लगा है ना वो भी छूटने लगा है। जैसे ये पकना स्टार्ट होगा ना, गाढ़ा होना स्टार्ट होता है ये, और ये पैन छोड़ना स्टार्ट हो जाता है। तो आप इस तरीके से पकाते रहें। अभी भी ये पका नहीं है, थोड़ा सा हाथ में लगा के देखेंगे ये हाथों में चिपकेगा। अभी हमें थोड़ी देर और पकाना है, जब तक ये अच्छी तरीके से थोड़ा सा टाइट ना डो बने तब तक हमें पकाते रहना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर कोई भी घी कुछ भी यूज नहीं किया है। आप अगर चिपकता है तो इसमें थोड़ा सा एक, एक छोटी चम्मच आप घी डाल सकते हैं, फिर उसके बाद अच्छी तरीके से पका लें। तो देखिए हाथ को थोड़ा सा गीला कर ले, इस तरीके से आप थोड़ा सा काजू का पेस्ट जो और हाथों में इस तरीके से बॉल की तरह बनाएं। देखिए हाथों में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है और ये बर्फ़ी सेट होने के लिए तैयार हो गया है। बस हमें इतना ही पकाना है। आप गीले हाथों से या फिर थोड़ा सा घी लगा के भी चेक कर सकते हैं। तो इसे अब हम जिसमें आपको बर्फ़ी सेट करना है आप उस बर्तन में इसे डालें और सेट करें। तो मैंने यहाँ पर केक का मोल्ड होता है वो लिया है और उसमें एक बटर पेपर डाला है। आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप इसके बिना भी बर्फ़ी सेट कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है बटर पेपर के बिना आप बर्फ़ी नहीं बना सकते हैं। तो आप इसे थाली में, जिस भी थाली में प्लेट में जमाना चाहते हैं उसमें थोड़ा सा घी लगा के चिकना कर ले, फिर आप इसे बर्फ़ी को सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैं इसे ऊपर से थोड़ा सा चिकना कर देती हूँ। आप यहाँ पे इसमें थोड़ा सा कलर ऐड कर सकते हैं, जैसे आपको येलो कलर हो तो आप येलो कलर या फिर केसर वाला दूध डाल के भी कलर वाला भी बना सकते हैं। तो ये थोड़ी देर में सेट हो जाएगा, इसको सेट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दो से तीन घंटे में सेट हो जाएगा। अगर आपको जल्दी है तो आप इसे फ्रिज में रख दीजिए, आधे घंटे के लिए सेट हो जाएगा। तो देखिए मैंने इसे फ्रिज में तो नहीं रखा, मैंने इसे नॉर्मली छोड़ दिया था और ये अच्छे तरीके से सेट हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ। नॉर्मल जो हम काजू बर्फ़ी बनाते हैं वो ड्राई होता है और ये थोड़ा सा सॉफ्ट होता है उससे, तो आप आसानी से बना सकते हैं, इसमें कोई ख़राब होने का डर भी नहीं है। लेकिन काजू बर्फ़ी अगर चाशनी वाली करते हैं तो क्या होता है, कभी-कभी ख़राब हो जाती है, लोग सोचते हैं नहीं हम घर पे नहीं बना पाएंगे, लेकिन ये वाली सबसे आसान है, आप घर पे बना के देखिए। अभी तो navratri भी चल रहा है, आप बाहर का मिठाई खाना पसंद नहीं करते हैं, घर में बनाइए एकदम सिंपल तरीके से। काजू बर्फ़ी बहुत अच्छी होती है, आप इसे फ्रिज में रख के एक वन वीक तक खा भी सकते हैं। और अगर आपका मिक्सचर ज़्यादा गीला हो गया है काजू का पेस्ट, उसमें थोड़ा सा मिल्क पाउडर डाल के आप उसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो देखिए हमारा बर्फ़ी बन के तैयार हो गया है। और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा किशमिश लगा रही हूँ। आपके पास काजू बादाम जो पिस्ता जो भी आप लगाना चाहते हैं इसके ऊपर लगा सकते हैं। जब आप सेट करने के लिए रखें उसी टाइम लगा दें, ये अभी तो चिपकेंगे नहीं, मैंने ऐसे डेकोरेशन के लिए लगा दिए हैं। तो लीजिए काजू बर्फ़ी बन के तैयार है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और जितना से हो सके आप इसे शेयर करें। मैं आप सबसे फिर मिलूंगी नई रेसिपी के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.